आज मैंने चना की बहुत ही चटपटी रेसिपी बना करके तैयार की है।
आज मैंने यहाँ पर हल्दीराम पैकेट वाले चने लिए। देखो इस तरीके से मसाले वाले बहुत ही अच्छे चने होते हैं।
मेरे पास सादा वाले चने नहीं थे, इस तरीके के जो चना वाली नमकीन आती है, उसी नमकीन से मैंने आज इसकी बहुत ही चटपटी रेसिपी बना करके तैयार की है।
एक पैकेट को मैंने खोल लिया है, अब मैं दूसरे पैकेट को भी खोल लूँगी। दो पैकेट से कम से कम आप चार पाँच लोगों के लिए बहुत ही अच्छे से इसकी रेसिपी बना करके तैयार कर सकते।
यहाँ पर मैंने छोटे छोटे दो पैकेट लिए थे, उनको मैंने खोल लिया है।
इसमें मसाला मिक्स है, इसमें ज़्यादा कोई मसाला नहीं डालूँगी।
और जो आज मैं चने की चटपटी वाली रेसिपी बनाऊँगी, वो सभी को बहुत पसंद आएगी।
यदि आप सादा वाले लेते हैं तो उसमें हल्का सा मसाला ज़्यादा पड़ता है, इसलिए मैंने इस तरीके से मेरे कुछ पैकेट रखे थे, मैंने कहा मैं इसी से रेसिपी बना ली।
जितनी क्वांटिटी में आपको इस चना को लेना है तो आप उतने ही चना ले लें। देखो मैंने आज जो चना लिए हैं, वो पैकेट वाले और मसाले वाले लिए हैं।
मैंने यहाँ से ये करके अच्छे से ले लिया है।
आपके पास भुने हुए सादा चना हो तो आप उसकी भी इस रेसिपी को बना सकते हैं।
फिर आप इसका छिलके, यदि आप सादा वाले वो वाले हो तो आप इस तरीके से इसका छिलका भी उतार सकते हैं, लेकिन मैं आज इसका छिलका नहीं उतारूँगी, ऐसे ही इसको बना करके अच्छे से तैयार करूँगी।
और मैंने यहाँ पर छिलका सहित ली है, आप बिना छिलका वाली भी ले सकते हैं। और एक कटोरी में मैंने इस तरीके से दोनों पैकेट को अच्छे से खोल लिया है। खोलने के बाद अब मैं इसके लिए एक मसाला बना करके तैयार करूँगी। मसाला ऐसा होगा कि आप किसी भी सब्ज़ी में डाल सकते हैं या फिर कभी चाट बनाओ तो आप उसमें भी डाल सकते हैं। आधी चम्मच मैंने भुना हुआ जीरा डाल दिया है और आधी चम्मच गरम मसाला ले लिया है। थोड़ा सा मैंने हल्दी पाउडर ले लिया है और ले लिया है मैंने ज़रा सी लाल मिर्च। तीखापन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ले लिया है नमक। और सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। एक मेरा चटपटा सा मसाला बन करके तैयार हो चुका है। और ले ली है मैंने थोड़ी सी प्याज। एक छोटी प्याज को मैंने लच्छेदार यानी कि लंबे लंबे टुकड़ों में मैंने इसको कट कर लिया है। और ले लिया है मैंने एक छोटा सा टमाटर। और सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। इस मसाले में मैं बिल्कुल भी पानी नहीं डालूँगी। जो प्याज होती है वो भी पानी छोड़ती है और टमाटर भी पानी छोड़ता है। इन दोनों की मदद से जो मेरा मसाला है अच्छे से गीला हो जाएगा। और देखो मैंने हाथों से इस तरीके से अच्छे से मसल मसल के सारी चीज़ों को मिक्स कर दिया है। अब मैं थोड़ी देर के लिए इनको ऐसे ही छोड़ दूँगी। जब तक जो मेरे मसाले फूल रहे हैं तब तक मैं और इसकी आगे की तैयारी कर लूँगी। जो मैंने मसाले वाले चने लिए थे और एक मिक्सी के जार में डाल के इनका पाउडर बना करके तैयार कर लूँगी। दोस्तों, जो आज की मेरी रेसिपी है बहुत ही चटपटी वाली है। देखो मैंने सारे चने को अच्छे से पीस लिया है। इसमें एक भी मोटे मोटे टुकड़े नहीं हैं। जब bhune hue chane का आप पाउडर बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा पाउडर बनता है। दोस्तों, यदि आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो एक लाइक तो प्लीज़ आप कर दीजिए। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में घंटी का बटन होगा तो आप उसको भी दबा दें, जिससे आपके मोबाइल में सबसे पहले मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आ जाए। देखो, मैंने जो मसाला बनाया था उस मसाले को bhune hue chane के पाउडर में अच्छे से डाल दिया है और हाथों से मिक्स कर दिया है। अब मैं डाल दूँगी इसमें थोड़ा सा गेहूँ का आटा। जो गेहूँ का आटा है छोटे वाले कप से मैंने एक कप डाला है, जो बिल्कुल छोटा वाला कप होता है, और मैंने हाथों से इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अभी मैंने इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है, क्योंकि प्याज थी और इसमें टमाटर थे, उसमें काफ़ी पानी होता है। पहले तो आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें और ज़रूरत पड़े तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा सा इस तरीके से पानी डाल के इसका आटा लगा करके तैयार कर लें। हमें जो आटा लगाना है, जैसा पूड़ी के लिए आटा लगाते हैं उसी तरीके से इसका आटा लगाना है। मुझे आटा थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने इसमें दो चम्मच भर के और आटा डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैं दस मिनट के लिए ऐसे ही इसको छोड़ दूँगी। दस मिनट के बाद जो मेरा आटा है अच्छे से फूल चुका है। अब मैं इसके इस तरीके से छोटी छोटी सी लोइयाँ कट कर लूँगी। लोइयों के बाद मैंने इस तरीके से पेड़े को बना, पेड़े जैसे आकार में नाश्ता को बना लिया है। कढ़ाई में मैंने बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल डाला है। थोड़े से ऑयल में ही मैं इस नाश्ते को अच्छे से दोनों साइड पलट पलट के सेंक लूँगी। आप इसे ज़्यादा ऑयल में बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा ऑयल में भी बना सकते हैं। एक बार में कढ़ाई में मेरे जितना नाश्ता आ जाएगा मैं उतना ही डाल दूँगी। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा नाश्ता बनाया है तो एक बार में मेरी कढ़ाई में देखो इस तरीके से मैंने सारा रख दिया है और गैस को कर दिया है मीडियम। जब एक साइड से मेरा नाश्ता हल्का सा सिक जाएगा तो मैं इसको पलट दूँगी। मुझे तुरंत नहीं इनको पलटना है, नहीं तो ये टूट जाएँगे। जब हल्के से एक साइड से सिक जाएँगे फिर इनको आप धीरे से इस तरीके से पलट लें। बहुत ही टेस्टी आज का जो नाश्ता है मेरा बनने वाला है। देखो धीरे धीरे से मैंने सारे नाश्ता को इस तरीके से पलट लिया है। इस नाश्ता को लो मीडियम गैस पर ही सेंकना है, तभी बिल्कुल अंदर तक अच्छे से सिक करके तैयार होगा। लगभग मैंने इनको तीन चार मिनट अच्छे से सेंक लिया है। मुझे अभी हल्का हल्का सा कच्चा लग रहा था तो मैंने एक मिनट इनको और सेंक लिया है, यानी कि पाँच छः मिनट में जो नाश्ता है अच्छे से सेक करके तैयार हो चुका है। देखिए दोस्तों, देखने में कितना अच्छा लग रहा है और अच्छे से दोनों साइड सिक भी चुका है और इसमें अच्छे से कलर भी आ चुका है। मैंने खूब अच्छे से दोनों साइड पलट पलट के इनको सेंका है, क्योंकि मैंने बहुत ही कम ऑयल में इनको सेंक करके तैयार किया है, इसलिए इनको आपको पलट पलट के ही अच्छे से दोनों साइड सेंक लेना है।
जब ये अच्छे से सिक जाएगा तो आप इनको एक प्लेट में निकाल लें। मेरा नाश्ता अच्छे से सिक चुका है, अब मैं इनको एक प्लेट में निकाल लूँगी। बहुत ही कम ऑयल में आज जो मेरे भुने हुए मसाले वाले चने का नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। यदि आप किसी चटनी या सॉस में खाना चाहते हो तो खा सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे ही खा सकते हैं, क्योंकि जो आज का मेरा नाश्ता है बहुत ही चटपटा बन करके तैयार हुआ है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। यकीन मानिए दोस्तों, आप एक बार बनाकर तो देखिए। यदि आपने एक बार इस तरीके से इस नाश्ता को किसी को भी खिला दिया, वो बार बार मांगेंगे। बच्चों को तो यह बहुत ही पसंद आने वाला है। और मैंने यहाँ पर खट्टी मीठी इमली की चटनी के साथ इसको सर्व किया है। आप किसी सॉस के साथ भी इसको अपने बच्चों को खिला सकते हैं। जब आप किसी को भी गर्मा गर्म या ठंडा देंगे तो खाने में बहुत ही मज़ा आएगा। और वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।